चलिए। Type of sir capital, sir वही जो आपने स्टार्टिंग से सीखा हुआ है सर, कैपिटल एसेट्स के टाइप, यानी एसेट्स दो तरीके के हो सकते हैं सर, टाइप की बात करें, या तो हो सकता है एसेट्स लॉन्ग टर्म, या तो एसेट्स हो सकता है लॉन्ग टर्म, या हो सकता है आपका शॉर्ट टर्म, है ना। दो तरीके के एसेट्स हो सकते हैं, या तो हो सकता है सर लॉन्ग टर्म, या हो सकता है आपका शॉर्ट टर्म, यानी लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म। सर अकाउंट्स को और income tax को बिल्कुल सेपरेट लेके चलिएगा रियल लाइफ के अंदर, कुछ चीजें कनेक्टेड होगी और कुछ चीजें बिल्कुल दूर दूर तक कनेक्टेड नहीं होगा। अकाउंट्स के अंदर हमने पढ़ा है कि any kind of assets which is convert within a one year called as a current assets या शॉर्ट टर्म एसेट्स। और अगर कोई एसेट्स है जिसको कि हम एक साल के अंदर कैश में कन्वर्ट नहीं करते, that is a called as a long term assets. लेकिन income tax में ऐसा नहीं है। income tax में कैटेगराइज कर दिया गया एसेट्स को, बोला गया भैया मैं आपको लॉन्ग टर्म समझा देता हूं। देखो डेफिनेशन कितनी अच्छी बताई इसने कि भैया लॉन्ग टर्म एसेट्स क्या होता है, बोलता है जो एसेट शॉर्ट टर्म नहीं है वो लॉन्ग टर्म है। आप लॉ की डेफिनेशन पढ़ लीजिए, लॉ में क्या बोला गया कि जो एसेट शॉर्ट टर्म नहीं है वो क्या है, और शॉर्ट टर्म का उन्होंने डेफिनेशन डिफाइन कर दिया है। तो मैं सिंपल सी बात है, लॉ के लैंग्वेज पे नहीं जा रहा, एक कॉमन ले मैन लैंग्वेज के हिसाब से बात करता हूं। यहां पे इसको कैटेगरी डिवाइस कर दिया कि सर लॉन्ग टर्म एसेट्स हम उसको बोलेंगे। शॉर्ट, अगर आपको लॉन्ग टर्म समझ में आ गया तो बाकी शॉर्ट टर्म समझ में आ ही जाएगा। लॉन्ग टर्म हम एसेट्स उसको बोलेंगे, इसको तीन कैटेगरी में बांट देंगे सर। एक हो गया हमारा फिक्स इमूवेबल एसेट जिसको मैंने बोल दिया लैंड एंड बिल्डिंग। एक हो गया सर शेयर्स और बॉन्ड। इसका मतलब सर आपने रिलायंस के शेयर खरीद लिए तो वो भी कैपिटल एसेट्स है, और अगर आपने रिलायंस के शेयर खरीद लिए तो कैपिटल एसेट्स है, और अगर आपने डिबेंचर भी खरीद लिए तो भी कैपिटल एसेट्स है। इसके अलावा अब बोला गया अदर, इसके अलावा बोला गया अदर। सर अदर में क्या क्या आ जाएगा मैं लिस्ट बताता जाऊँगा, ठीक है ना। लैंड एंड बिल्डिंग में तो कोई लिस्ट नहीं बताना, आपको पता है सर लैंड एंड बिल्डिंग है। शेयर्स और बॉन्ड के अंदर लिस्ट बताने की जरूरत नहीं है आपका कोई भी शेयर, हाँ शेयर्स और बॉन्ड दो तरीके के हो सकते हैं, जिन्होंने बिजनेस स्टडी पढ़ा हो या फिर आगे आपने पढ़ा हो तो उनको पता होगा कि शेयर दो टाइप के होते हैं। एक ऐसा शेयर होता है जो कि लिस्टेड होता है, एक ऐसा शेयर होता है जो कि अनलिस्टेड होता है। सर लिस्टेड शेयर क्या होता है? आज अगर जो बच्चे sol में है तो आज उनका सेमिनार था, आप लोगों के पास मैसेज भी आया होगा कि सर आज हम कुछ सिक्योरिटी एनालिसिस से बातें बताएँगे। तो ऐसा कौन सा है जो कि हम लिस्टेड बोलेंगे? एक होगा लिस्टेड और एक होगा लिस्टेड। सर अब शेयर्स के भी दो प्रकार हैं, या तो होगा प्रेफरेंस शेयर कैपिटल या होगा इक्विटी शेयर, ये तो पता है ना, या तो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल होगा या फिर इक्विटी शेयर कैपिटल होगा। अगर लिस्टेड शेयर है तो इसके रूल अलग है, अनलिस्टेड शेयर है तो उसके रूल अलग है। सर अदर एसेट्स में क्या क्या होगा ये बताओ। गोल्ड होगा, और क्या होगा सर? मशीनरी। सर और क्या होगा? और भी एनी अदर हो सकता है एसेट्स, जैसे कि बिजनेस के लिए मान लेते हैं लैपटॉप, कार बिजनेस वालों के लिए, पर्सनल वाला नहीं है, और पर्सनल वालों के लिए वही स्कल्पचर, पेंटिंग, ड्राइंग, आर्ट, वो सारा आ जाएगा। तो बोला गया लैंड और बिल्डिंग के लिए हम 24 महीने का, पहले ना ये भी 36 महीने हुआ करता था, लेकिन लॉ में बदलाव किया गया और बोला गया सर जो लैंड एंड बिल्डिंग है इसके लिए हम रखेंगे 24 महीने से अगर ज्यादा है, 24 महीने से ग्रेटर है तो हम उसको बोलेंगे सर ये क्या है, लॉन्ग टर्म है। अगर 24 महीने से ज्यादा है, अगर बिजनेस के लिए तो आएगा, पर्सनल तो आएगा नहीं, ठीक है ना। तो मेरा लैपटॉप अगर मेरा बिजनेस के नाम पे, अब देखो बिजनेस के लिए कैसे पता चले, बिजनेस के आईडी पे बिल हो, बिजनेस के आईडी पे सारा डॉक्यूमेंट है, तो अगर मैं अपना लैपटॉप या अपना मैं ये बोर्ड अगर मैं बोलूं तो that is a my capital assets. लेकिन यही बोर्ड आप घर पे लेके अपने पर्सनल यूज के लिए कर रहे हो तो not a business a capital assets, simple सी बात है। सर अगर आपका लैंड और बिल्डिंग है ना तो आप शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म डिफाइन करने के लिए क्या करोगे, 24 महीने का समय लोगे। अगर 24 मंथ से अबव है तो that is क्या माना जाएगा आपका, लॉन्ग टर्म या 24 से आपका लेस देन या 24 है तो आपका माना जाएगा शॉर्ट टर्म, ठीक है। आगे कहा गया सर बॉन्ड और शेयर्स के लिए लिस्टेड है तो वहाँ पे आप 12 महीने का हिसाब किताब मानोगे और अनलिस्टेड है तो वहाँ भी आपको 24 महीने का हिसाब किताब मानना पड़ेगा। प्रेफरेंस शेयर के लिए बोला गया भैया 24 महीने का हिसाब किताब चलेगा वेदर लिस्टेड और नॉन लिस्टेड। बाकी सभी को बोला गया कि 36 महीने का हिसाब किताब लेके चलना है। बाकी सभी के लिए 36 महीने का हिसाब किताब लेके हम चलेंगे। पहले यहाँ तक देखिए, इसी को मैंने कोशिश किया है कि एक चार्ट में आपको समझा दूँ, यानी हमारा एसेट्स हो सकता है लॉन्ग टर्म। अब मैं बोलूं मैं बिल्डिंग को मैं बेच देता हूं 8 महीने के अंदर, तो बताओ लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट्स हुआ या शॉर्ट टर्म? शॉर्ट टर्म, क्योंकि 24 महीने से। मैंने बोला मैंने शेयर 6 महीने में बेच दिया, शॉर्ट टर्म। मैंने बोला बिल्डिंग मैंने 36 महीने में बेचा, लॉन्ग टर्म हो जाएगा। मैंने बोला लैपटॉप मैंने 35 महीने में बेच दिया, लैपटॉप के लिए क्या है 36 महीने के बाद लॉन्ग टर्म, 36 महीने से बिलो रहा तो हमारा शॉर्ट टर्म माना जाएगा। तो ये आपको क्राइटेरिया पता होना चाहिए, क्योंकि लॉन्ग टर्म के अंदर कैलकुलेशन अलग होता है और शॉर्ट टर्म के अंदर कैलकुलेशन अलग होता है, जो कि हम देखेंगे। तो सर आइए देखते हैं कि लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म के डिफाइन कैसे किया गया। मैंने एक सिंपल सा चार्ट बना दिया आप लोगों के लिए, ताकि आप लोगों को एक ही पेज पे सारी चीजें समझ में आ जाए और ज्यादा दिमाग ना लगाना पड़े। क्या कहता है nature of capital assets. Sir nature of capital assets, nature of capital assets का मतलब कैपिटल, या तो कैपिटल होगा शॉर्ट टर्म में जो डेफिनेशन गिवन है दो बयालीस ए, या फिर होगा लॉन्ग टर्म में जो कि डेफिनेशन गिवन है दो उनतीस ए। लॉन्ग टर्म की डेफिनेशन देखो, long term capital asset which is not short term capital asset, यही लिखा है डेफिनेशन में। अगर आपका आ जाता है ना define long term capital assets, तो यही लिखना है। ये लॉ का एक भी नंबर नहीं कटेगा, चाहे दो नंबर का सवाल हो चाहे पाँच नंबर का सवाल हो, पूरे मार्क्स मिलने हैं। लेकिन शॉर्ट टर्म को पूरा डिफाइन किया गया। शॉर्ट टर्म को डिफाइन क्या किया गया कि कुछ तो ऐसे हैं जो कि बारह महीने वाले होंगे, और कुछ ऐसे हैं जो कि कौन से महीने वाले होंगे, और कुछ ऐसे हैं जो कि कौन से महीने वाले होंगे, छत्तीस महीने के अंदर। ठीक है सर, बारह महीने में कौन से कौन से होंगे? Unit equity oriented mutual fund, जो नाम मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे, लिस्टेड इक्विटी शेयर, लिस्टेड आपका preference share, sir preference share का आपका नॉन लिस्टेड है आपका प्रेफरेंस शेयर। मैं एक बार इसको काट देता हूँ अभी, इसको एक बार ध्यान मत दीजिएगा, प्रेफरेंस शेयर को मैं यहाँ से हटा रहा हूँ, इसको करेक्शन करवा देंगे। सिर्फ आप लिस्टेड इक्विटी शेयर लीजिए, listed debenture, listed bond, listed government security, listed zero coupon bond. अब इसमें से कुछ एक वर्ड है, बॉन्ड क्या होता है, जैसे देखिए किसी भी कंपनी को पैसे की जरूरत है, अगर किसी भी कंपनी को फंड की जरूरत है तो सर वो फंड तीन जगह से अरेंज कर सकता है। सबसे पहले भागा भागा जाएगा वो बैंक के पास, अगर बैंकर ने मदद किया तो ठीक, नहीं तो मैं इक्विटी शेयर से या प्रेफरेंस शेयर से ले लूंगा, यानी शेयर कैपिटल, या फिर मैं दूसरा डिबेंचर कर सकता हूं। कंपनी की मैं बात कर रहा हूं, यहां से पैसे अरेंज किए जा सकते हैं। अगर मैं डिबेंचर से करता हूं, इन केस के मैं डिबेंचर से करता हूं, तो अब डिबेंचर से पैसे इंतजाम करने की जिम्मेदारी दो लोग होते हैं, या तो सिंपल सा रिलायंस लिमिटेड हो सकता है या एसबीआई हो सकता है। आपको पता है रिलायंस एक पूरा प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है और एसबीआई एक थोड़ा सरकारी भी है, जिसको हम बोलते हैं पब्लिक सेक्टर यूनिट। तो अगर सरकारी कंपनी ऐसे डिबेंचर वगैरह इशू करके पैसे लेती है तो वो डिबेंचर को नाम को थोड़ा डिफ्रेंशिएट करके बोलती है, हम डिबेंचर नहीं बोलेंगे, हम तो इसको क्या बोलेंगे, बॉन्ड बोलेंगे। तो बॉन्ड और डिबेंचर में नथिंग, कोई फर्क नहीं है। गवर्नमेंट कंपनी जब इस तरीके से कर्जा लेती है पब्लिक से तो वो बॉन्ड शब्द का इस्तेमाल करती है, और वैसे प्राइवेट लिमिटेड या लिमिटेड कंपनी इस तरीके से कर्जा लेती है तो किस शब्द का इस्तेमाल करती है, डिबेंचर। और गवर्नमेंट कंपनी जब कर्जा लेगी तो गवर्नमेंट कंपनी कर्जा लौटाएगी भी, और दस रुपए लेके अगर पंद्रह रुपए लौटा रही है तो पब्लिक बोलेगा सर दस लोगे और पंद्रह मुझे लौटाओगे, अब फिर बाद में बोलोगे पांच रुपए पे हमें दो क्या, टैक्स दो और capital gain दो, तो मैं तो आप ही को वापस दे रहा हूं। तो गवर्नमेंट ने कुछ ऐसे बॉन्ड को एग्जेम्प्ट कर दिया, बोला भैया ये बॉन्ड ऐसे है ही नहीं जिसके प्रॉफिट पे आपको टैक्स देना होगा। जो बॉन्ड आपका यहां पे मेंशन था नीचे गोल्ड बॉन्ड, ये बॉन्ड क्या है, नाम है सिक्योरिटी का, जैसे कि बोल दिया उसने गोल्ड बॉन्ड 1977, फिर गोल्ड बॉन्ड फिर 80 में आया, फिर national defence bond gold bond आ गया आपका 80 में एक और लेके आए, फिर आपका आ गया स्पेशल बियरर बॉन्ड लेके आए, फिर अलग अलग नाम है, तो इसमें हमें जाने की जरूरत नहीं है और इसके ऊपर से कभी भी एग्जाम में सवाल पूछा भी नहीं जाएगा। तो लिस्टेड बॉन्ड हो सकता है, लिस्टेड गवर्नमेंट सिक्योरिटी, नाम बदल बदल के, zero coupon bond. Zero coupon bond क्या होता है सर? मान लेते हैं मैंने बोला कि आपका टेन परसेंट डिबेंचर, आप मुझे बताइए अगर टेन परसेंट डिबेंचर बोलूं मैं और एक लाख रुपए का डिबेंचर है तो इसका इंटरेस्ट क्या कैलकुलेट कर पाएंगे? बिल्कुल कर पाएंगे सर। इंटरेस्ट कितना बनने वाला है इसका? दस हजार। मैंने बोला डिबेंचर है आपका एक लाख रुपए का, अब इसके ऊपर इंटरेस्ट कैलकुलेट करके दिखाइए, तो बोलेंगे सर इंटरेस्ट कब कैसे कैलकुलेट करेंगे, इसके आगे तो इंटरेस्ट आपने दिया ही नहीं, बिना इंटरेस्ट के नहीं कैलकुलेट कर सकते हैं। तो कई बार कंपनी बोलती है कि भैया हम तुम्हें तुमसे एक लाख रुपए ले रहे हैं और इंटरेस्ट की बात छोड़ो, हम तुम्हें रिटर्न कितना कर देंगे, सीधी बात है डेढ़ लाख रुपए रिटर्न कर देंगे, यानी हम रेट ऑफ इंटरेस्ट स्पेसिफाइड नहीं बता रहे। तो ये वो डिबेंचर है जिसके अंदर इंटरेस्ट कितने परसेंट है दिख नहीं रहा, लेकिन कितने परसेंट है, जीरो परसेंट है। तो इसी को बोल दिया गया जीरो कूपन बॉन्ड बोल दिया गया, डीप डिस्काउंट बॉन्ड भी बोल दिया जाता है ऐसे चीजों को। तो हालांकि देखो चैप्टर से कोई लेना देना है नहीं, लेकिन आपको पता होना चाहिए थोड़ी थोड़ी बातें कि सर इसको हम इस तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हैं बस।
सर इसके बाद आ जाते हैं 24 महीने में क्या रखा गया सर? लैंड एंड बिल्डिंग सबसे इंपॉर्टेंट, यही बार बार सवाल में आएगा। या फिर रखा गया नॉन लिस्टेड शेयर, या फिर लिखा गया नॉन लिस्टेड प्रेफरेंस शेयर, यानी आपका नॉन लिस्टेड कह लो, अनलिस्टेड कह लो। अब सर अनलिस्टेड और नॉन लिस्टेड क्या है? जो शेयर शेयर बाजार के अंदर खरीदे और बेचे जाते हैं, जो कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है, एनएससी या बीएसई पे, उसको बोला जाता है लिस्टेड शेयर। और जो शेयर शेयर बाजार में नहीं बिकते उसको बोला जाता है अनलिस्टेड शेयर। जैसे रिलायंस कंपनी है, इसका जो शेयर है ये लिस्टेड शेयर है, क्योंकि इसके शेयर मार्केट के अंदर शेयर बेचे और खरीदे जाते हैं। ऐसे में अगर मैं बताऊं फ्लिपकार्ट, तो फ्लिपकार्ट के शेयर शेयर बाजार में नहीं मिलेंगे कहीं। आप जाओगे अगर चाहते हो कि शेयर मार्केट से जाके फ्लिपकार्ट के शेयर खरीद लो, तो नहीं है सर, तो ये अनलिस्टेड शेयर्स होंगे इसके पास जो भी होगा, ठीक है ना। तो लिस्टेड और अनलिस्टेड का ये है। सर 36 महीने में म्यूचुअल फंड हो गया, नॉन लिस्टेड बॉन्ड हो गया, नॉन लिस्टेड डिबेंचर आ गया, नॉन लिस्टेड गवर्नमेंट सिक्योरिटी आ गया, ऑल capital assets आ गया। सर म्यूचुअल फंड क्या होता है? मिला जुला के बहुत सारी चीजों को, शेयर्स और डिबेंचर को जब मिला दिया जाता है तो उसको म्यूचुअल फंड कहते हैं। आपका एक फंडामेंटल इन्वेस्टमेंट के नाम से एक सब्जेक्ट मिलेगा आगे चल के, उसके अंदर ये पूरा म्यूचुअल फंड और बॉन्ड के ऊपर ही पूरा का पूरा वो सब्जेक्ट है, जिसमें पढ़ाया जाता है कि what is the mutual fund. Mutual fund basically मैं बता दूं तो आप लोगों के पास अगर हजार रुपए है, आप चाहते हो कि आप एमआरएफ का शेयर ले लो, तो एमआरएफ के शेयर की प्राइस मैं बताऊं तो साठ हजार रुपए है, तो आप नहीं खरीद सकते। आप एमआरएफ का बोलोगे सर आप थोड़ा सा शेयर दे दो, हजार रुपए के बराबर तो नहीं मिलेगा। तो म्यूचुअल फंड कंपनी क्या करती है, बहुत सारे लोगों से पैसा इकट्ठा कर लेगी। आपका शेयर खरीदने का एक ही पर्पस है, सिर्फ एक पर्पस, ओनली एंड ओनली, कि शेयर का प्राइस महंगा होगा और हम बेच के कमा लेंगे और उसके ऊपर जो डिविडेंड होगा वो हमें मिल जाए। तो मैंने क्या करा, 60 लोगों को इकट्ठा किया, मैंने बोला सबको एमआरएफ का शेयर मिलेगा। 60 लोगों से इकट्ठा करके मैंने साठ हजार रुपए इकट्ठा कर लिया। अब जो भी ये मान लेते हैं कि छह सौ रुपए का अगर डिविडेंड देती है तो 60 लोगों में मैं दस दस रुपए क्या करूंगा, डिस्ट्रीब्यूट कर दूंगा। और जब शेयर्स को बेचा जाएगा, मान लेते हैं सत्तर हजार में बेचा गया, तो जो दस हजार का मुनाफा हुआ वो किसमें बढ़ जाएगा, सभी के सभी साठ लोगों में बांट दिया जाता है। इस सर्विस को देने के बदले में वो क्या लेती है आपसे, कुछ कमीशन, कुछ इंसेंटिव। इसे बोला जाता है म्यूचुअल फंड। म्यूचुअल का मतलब बहुत लोगों ने मिलके एक कुछ शेयर्स लिए हैं, उसको बोला जाता है म्यूचुअल फंड। इसके अंदर आपको दिमाग नहीं लगाना पड़ता, जो कंपनी है वो दिमाग लगाती है सारी की सारी कि कैसे क्या करना है, बेसिक सी चीजें हैं। तो सर ओवरऑल बताऊं, इतनी देर से मैं बातें करे जा रहा हूं, मतलब क्या है सर? सर या तो 24 महीने वाला एक हिसाब, 12 महीने वाला हिसाब किताब है, 24 वाला है और 36 वाला है। 12 महीने में सिर्फ शेयर्स वाले की बात करते हैं, 24 महीने के अंदर land and building, non listed share जो कि इंपॉर्टेंट है, और 36 के अंदर बाकी सब 36 महीने में आ ही जाएगा, गोल्ड वगैरह हो गया, सारे एसेट्स। तो ये बातें आपका कौन सा है, नेचर ऑफ capital assets. पहले यहां तक देखिए, आपको कोई डाउट, कोई दिक्कत यहां तक बताइए, कोई डाउट, कोई दिक्कत?
सर ये म्यूचुअल फंड ना ऑल का पत, मतलब पता होना चाहिए। डेप्ट इज इक्वल टू बॉन्ड बिल्कुल ठीक लिखा है। बताइए इसमें डाउट। अभी हमने क्या क्या कर लिया फटाफट से क्विकली अगर रिवाइज करें, हमने सबसे पहले देखा डेफिनेशन। डेफिनेशन में क्या बताया कि भैया capital gain लगेगा अगर आपका प्रॉफिट हुआ और किस पे, ट्रांसफर पे, और ट्रांसफर क्या करना है, capital assets. उसके बाद देखा capital assets क्या होता है, सभी प्रॉपर्टी capital assets है, लेकिन अगर इमूवेबल हुआ तो सबके लिए, मूवेबल हुआ तो बिजनेस के लिए, और मूवेबल पर्सनल वाले के लिए नहीं माना जाएगा, एक्सेप्ट कुछ पॉइंट को रखा गया वहां पे नहीं माना जाएगा, ठीक है ना, नहीं माना जाएगा। तो यहां तक किसी को कोई डाउट? और हमने देख लिया सर, ये सेक्शन भी हमने अच्छे से देख लिया, इसमें किसी को दिक्कत परेशानी तो बताइए। सर म्यूचुअल फंड 12 से 336 है, 236 मंथ दोनों है क्या? देखो म्यूचुअल फंड वो वाले लिस्टेड हैं, आप देखोगे यूनिट आपका of equity oriented mutual fund बोला जाए तब यहां आएगा, और यहां पे अनलिस्टेड वाले आएंगे या फिर नॉर्मल म्यूचुअल फंड आएंगे। अगर इक्विटी ओरिएंटेड हुआ तो तो 12 महीने में कवर्ड हो जाएगा। बाकी ये म्यूचुअल फंड का सबसे पुरानी कंपनी की बात करें तो यूटीआई है, यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया, वो म्यूचुअल फंड का स्टार्टिंग से काम कर रही है। तो उन्होंने एक निकाला हुआ इक्विटी ओरिएंटेड फंड जिसमें सिर्फ इक्विटी शेयर रहेंगे, डिबेंचर नहीं रहेंगे, वो तो यहां कवर्ड होगा, बाकी यहां पे कवर्ड हो जाएगा। अब बच्चे कह रहे हैं सर आपने कहा था कि सर लिस्टेड नॉन लिस्टेड 24 महीने में होगा, तो सर नॉन लिस्टेड में आपका सिर्फ लिस्ट रखा गया है यही, बाकी अगर कुछ हुआ सिर्फ यहां पे देखो। सबसे पहली बात बोलूं ना, ये 24 महीने की कैटेगरी जब मैं ग्रेजुएशन में था और 2010 तक इनफैक्ट 24 महीने का कोई बात ही नहीं था। उन्होंने बोला था या तो 12 महीने वाली बात या 36 महीने, दो ही चलता था। धीरे धीरे गवर्नमेंट ने 24, अब बताओ किसी को capital gain के अंदर लॉन्ग टर्म करने में सरकार का फायदा है? सर लॉन्ग टर्म करने में सरकार का क्यों फायदा है? लॉन्ग टर्म के ऊपर टैक्स रेट है 20, और शॉर्ट टर्म में या तो बेसिक एग्जेम्पशन वाला लगता है, जैसे कि हमने दिया 2.5 लाख तक एग्जेम्प्ट और 5 लाख, वो लगता है हमारा किसमें, शॉर्ट टर्म में। तो सरकार क्या चाहेगी, जल्दी से जल्दी इसको किसमें कन्वर्ट करते, इसका मान ले लॉन्ग टर्म। क्योंकि मान लो आपने पांच लाख रुपए का प्रॉफिट कमाया, सपोज करो एक बिल्डिंग को बेच करके, और वो बिल्डिंग बेचा आपने पैंतीस महीने में, तो लॉन्ग टर्म तो हुआ नहीं, शॉर्ट टर्म हो गया, तो पांच लाख तक आपका टैक्स क्या हो गया, जीरो। सरकार ने उसके लॉन्ग टर्म के दायरे को घटा के क्या कर दिया, शॉर्ट टर्म, चौबीस महीने कर दिए। यानी जो छत्तीस महीने में आपका लॉन्ग टर्म कहलाता था, अब कितने में कर दिया, चौबीस। अगर अब पैंतीस महीने में बेचा तो क्या कहलाएगा, लॉन्ग टर्म, जिसके ऊपर सीधा आपको बीस परसेंट देना होगा, यानी पांच लाख के ऊपर बीस परसेंट आपका एक लाख रुपए सीधा सीधा क्या चला जाएगा, टैक्स। तो सरकार ने अपना बेनिफिट सोचा है। पहले लिस्टेड शेयर जो थे ना वो टैक्स फ्री होता था, लॉन्ग टर्म में टैक्स फ्री, लेकिन अभी हाल फिलहाल में उन्होंने क्या करा, इसके ऊपर टैक्स लगा दिया। इसकी भी कहानी देखेंगे। पी चिदम्बरम ने जाने से पहले ये काम करके गए थे कि दो हज़ार अठारह इकतीस जनवरी से पहले उन्होंने जब स्पीच दिया था तब बोला था भैया ये लॉन्ग टर्म होगा। तो हम सारी बातों को धीरे धीरे पढ़ेंगे, अभी तो बस थ्योरेटिकल पार्ट बेसिक बेसिक हम पढ़ रहे हैं। ओल्ड वाला कितने का है सर? टेन ईयर में आपका नहीं, कुछ बच्चों ने पुरानी बुक अगर ले रखी है तो कोई दिक्कत नहीं है, कंटेंट सारा मैंने जो भी टेन ईयर मार्केट में अवेलेबल है उस सभी के अंदर ये चार्ट डले हुए हैं, उस सभी के अंदर मैंने पहले ही अपडेट करके डाल दिया था, चाहे आपके पास, हाँ लेकिन शिवदास के टेन ईयर के अंदर सारी अपडेट ये करा हुआ है। कुछ टेन ईयर मार्केट में ऐसे अवेलेबल है जिसके अंदर इमेजेस है और कुछ में इमेजेस बैक में है, तो फर्क कुछ भी नहीं है, आप मिला के देख लेना, कोई फर्क नहीं, आपको क्वेश्चन सारा वर्ड टू वर्ड मिलने वाला है। बस उसमें जब दोबारा प्रिंट हो रहा था तो मैंने थोड़ा बहुत ईयर वीयर चेंज करा है, और capital gain का तो आप मैच कर लोगे, कोई भी कुछ भी चेंज नहीं है। सर टेन ईयर, किसी का कोई डाउट बताइए।